इधर आओ। अरे इधर आ, हम कौन थोड़ी बहुत बदमाश है, इधर आओ, तुम्हारा नहीं बनाएंगे पर्चा, खुश? हाँ, महा बदमाश है, तोरे बहुत कांड है, वहीं खड़े रहो। अभी तक हाँ, इन इन्हें टीवी में दिखाओ, ये बहुत है तन को बहुत। सात वालों को क्यों बुला रहे? नहीं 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 नहीं, तुम्हें नहीं मिल रहा है। <laughs> हम छील देंगे तुमको। चलो नहीं छीलेंगे, मजाक कर रहे हैं। हाँ सुनो, कहाँ के हो, क्या करते चेले? हाँ दोनों लोग। अब सुनो हमारी, हम एक पर्चा बना रहे, तुम ईमानदार तो हो? हो कितने? अच्छा पूरे हो, चलो तो सुनो, हम पर्चा बना रहे, तुम पीछे से किसी को भी उठा के ले आओ, जिनको लाओगे उसी का पर्चा पहले से ही बिफोर टाइम लिखा मिलेगा, ठीक? अभी तक हम जिन्हें बुला रहे, हो सकता वो हमने लोग बैठा दिए हों या हमारे सेवादारों ने, ऐसा होता तो नहीं है, लेकिन अब ये तो सब कहने की बात है। पर हम पर्चा बना रहे, तुम लास्ट में चले जाओ, क्योंकि तुम ब्राह्मण समाज का कार्य कर रहे हो, अध्यक्ष ही हो, तुम्हारे हाथ में बागडोर है और बहुत ज्यादा विप्र बंधुओं को एकजुट करने का काम कर रहे हो, तो हमारी नजर तुम पर पड़ गई है। आदमी तो तुम उतने ठीक नहीं हो, लेकिन अच्छे हो, तुम्हारे ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाते रहते हैं, तुम चिंता ना करो, हम तुम्हारे साथ हैं, बालाजी का हाथ है। आओ। अच्छा, अब हम पर्चा बना रहे, तुम जाओ लास्ट में, जिनको भी तुम्हारा मन करे, बूढ़े ठेड़े जवान लुगाई लड़का पुरुष, जिसको भी मन करे तुम उठा के ले आना। पहले हम पर्चा बना के रख लें, तुम जिनको लेकर आओगे हमारा पर्चा उसी का निकलेगा। और अद्भुत बात ये, रुको रुको रुको, ये शक्ति की बात है। क्या बात है शक्ति की? कि तुम्हारी ये क्षमता नहीं है कि तुम किसी दूसरे को उठा लो, तुम उसी को उठा के लाओगे जिसका हम पर्चा लिख चुके होंगे। तीनों पंडालों में दो नंबर, एक नंबर, तीन नंबर, पीछे रोड पे, गाड़ी में, कार में, हम तो कहते तुम इंदौर की अदालत से लो उठा लिया, हाँ, जहां से तुम लेकर आओगे उसी का पर्चा निकलेगा, बस वो तुम्हारे पहचान का नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस चक्कर में तुम अपने की अर्जी लगवा लो, मजा ले लो। तो हम भी होशियार हैं, तुम तुम किसी को भी लेके आओ, एक मिनट में हमें पहले पर्चा लिख के रख देने दो। वाह, जरा कैमरा करो भैया। आप जिनका हाथ पकड़े इनको लेकर आए। कहां बैठी थी ये? सबसे आखिरी में। ओ हो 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 हो, तो इन्हीं का पर्चा है, बदलना तो नहीं है, किसी और को तो नहीं बुलाना है, फाइनल लॉक कर दिया जाए। अच्छा जय हो, तो भेजो फिर, इन्हीं का पर्चा है। जय सिया राम, बोल बागेश्वर बालाजी महाराज की हर हर गुरुजी सीताराम। लेकिन सही बताएं, तुम लाए तो चुन करके ठीक हो। हाँ, तुम वास्तविक जो दिखाई पड़ रहा है उन परेशान को लाए। चलो ये जे कागज मत उड़ाओ, बहुत प्यारे। इनका पर्चा भी दे दो इनको, साथ में लेके आएंगी। आओ, इनके साथ में है कोई? आप आ जाओ, उन्हीं को पर्चा दे दो साथ वालों को। आओ मां। जय सिया राम, बालाजी सीताराम, हर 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 हर। लाओ पर्चा। क्या दिक्कत है इनको जी? कहां की हैं? इंदौर की। माइक ले लो। क्या दिक्कत है?
दिक्कत कुछ भी नहीं, बस चेहरा खराब हो गया है तो कहीं आना जाना नहीं है, कोई बोलता नहीं ढंग से, ढंग से रखते नहीं है इनको।
अच्छा, आओ नजदीक। पढ़ी लिखी हैं आप? बहुत अच्छा, नजदीक आओ ताकि। दो प्रश्न हैं, घर में व्यवधान बना, सामंजस्य नहीं है, उठा पटक बहुत मची, कैंसर रोग हुआ था, आराम लग गया है, अब इनको परिवार वाले साथ नहीं देते हैं, ये स्वस्थ रहेंगी और बालाजी कृपा करेंगे, जाओ आशीर्वाद है।
जय श्री बालाजी।
यही विषय है। जय सिया राम। पति रखेंगे, उल्टा सीधा आरोप इन्हीं के ऊपर लगाते हैं कि यही है, और तंत्र मंत्र कुछ भी नहीं आया, कोई प्रेत बाधा नहीं है, रोग था। अभी खाने पीने में दिक्कत हो रही है आपको, खाने पीने में समस्या हो रही माँ, लेकिन चिंता ना करो, भगवान ने सुन ली, आप स्वस्थ रहोगी। और हम परिवार के लिए उपाय करते हैं, एक मंत्र भी लिख दिया, जाओ आज से जय जय होगी। आओ आचार्य जी, कौन सा संगठन है? सर्व ब्राह्मण युवा संगठन। अच्छा अच्छा, जोरदार ताली बजाओ, बहुत अच्छा। ये लो हमारा आशीर्वाद। ठीक है, आज भी हम तो तुम्हें फिर दो जो जो कन्या विवाह होना है बागेश्वर धाम पे, उसमें तुम्हारी मदद लगेगी। ठीक है, पक्का, खुश रहो, जाओ। ये बड़े आदमी हैं, खुश रहो, जाओ। हाँ, हमारा परिवार हो, बहुत अच्छा। बोलो जय सिया राम। सुबह से प्रसाद लेके रखा, लाओ हमें, क्या लाई? केले, बहुत अच्छा। हमने अभी भोजन भी नहीं किया है, अभी हम जो है फल खा के आए थे, तो दरबार में बैठ गए, चाय भर मिली है, बहुत अच्छे ले आई। हम्म, केले से भूख मिट जाती है। केले सरदार जी तुम बनोगे हमारे चेले। जल दइए भैया, जल दो, थोड़ा सा जल दो। सीताराम गुरुजी बालाजी, वो तौलिया वाला बालक आ गया क्या जो वहां खड़ा था दो नंबर पंडाल के पास? खड़ा हो जाए वो। हाँ आओ मां, रो मत, देखो तुम्हें बालाजी ने कैसे बुलाया। नजदीक आओ, नजदीक आओ।
सोच भी नहीं सकते थे बाबा जी कि आप बुलाओ।
तुमने सोचा था माइक ले लूं?
आज सोच रहे थे कि आज गुरु जी हमें जरूर बुलाएंगे।
हाँ देखो लाखों लोगों में बुला लिया बालाजी ने।
बुलाया गुरु जी।
दोनों हाथ उठा के बोलो हार हार।
महादेव।
आओ नजदीक। क्या समाधान चाहती मैया, बोलो।
बताना जरूरी नहीं रहता गुरुजी, आप तो खुद समझते हैं।
हाँ बालाजी, हाँ पूछो पूछो,
हम कुछ नहीं बताना चाहते, आप खुद बताएंगे हमारी परेशानी जो भी है जो भी नहीं है।
क्या हो गया है?
परेशान तो हर इंसान रहता है, सुखी तो कोई है ही नहीं जिंदगी में।
हाँ हाँ
आप ही बताओ मेरी समस्या का है।
हाँ पूछ लो तुम जो भी जानना हो।
मैं कुछ नहीं बताऊंगी गुरुजी, आप खुद बताओ।
नहीं नहीं तुम्हें पूछना पड़ेगा,
मेरी समस्याएं तो बहुत सारी हैं, पर क्या क्या बताएं।
जो मेन जरूरी हो उनका समाधान ले लो, थोड़ा जल्दी पूछ लो ताकि दूसरे का नंबर आ जाए।
इसी के बारे में
हाँ
इंसानों के साथ अच्छा करती हूँ परिवार में, बाकी बुरा होता मेरे साथ, फैलाती है।
हाँ हाँ
बाकी मैं गलत नहीं हूँ गुरु जी, मैं अच्छा करती हूँ और बुरा हो जाता है।
जी, और कोई बात?
दूसरी बात तो यह है कि प्रॉब्लम थोड़ा अलग है, उसके चलते दूसरे चक्कर में रहते हैं।
ठीक है। तो लोग तो ऐसे हर सबके साथ यही होता है, जो भी अच्छा करता है उनके उसके साथ बुरा होता है, ये कोई नई बात।
दो बच्चे हैं गुरु जी, उनकी नौकरी।
हमने चार बातें लिखी। अस्वस्थता रहती, घर के लोग आरोप लगाते, माइक ले लो अगर सही गलत बोले तो कम से कम टोक तो पाओ।
जी गुरुजी जी,
अस्वस्थता रहती, घर के लोग आरोप लगाते, परिवार बहुत परेशान करता है, आपके पति भी बहुत विचित्र हैं, मन मर्जी के मालिक हैं, पर लोगाई के चक्कर में पड़े हैं, जिस कारण से कलेश भी बना है, बात भी नहीं मान रहे हैं, बच्चे आगे सफल होना चाहते हैं, उनकी भी अर्जी आपने लगाई, नौकरी पा जाएंगे, आशीर्वाद है।
हाँ बिल्कुल। जय हो गुरुजी। बोलिए बागेश्वर धाम बालाजी की, बोलो रामचंद्र भगवान की।
एकदम सही। तो तुमने पकड़ा नहीं, समझाया नहीं पति को?
गुरुजी ऐसा बोलती है घर छोड़ के भाग जाएंगे, कुछ कर लेंगे, तो इसलिए कुछ नहीं बोल पाते हम ज़्यादा।
हाँ, तो तुमने आ, समझाया?
समझाया बाकी अब नहीं आपके तांत्रिक होते ना कुछ भी नहीं बोलते हैं, ऐसे रहते हैं।
पर बुद्धि तो अब उनकी ठीक हो गई है, अब तो सतमार्ग पे भी आ गए हैं, आपको लेकर के भी चलते हैं, बहुत ज़्यादा है, हैं आए हैं। उनको कहना गुरुजी ने बुलाया है, वो सुधर रहे हैं, बहुत अच्छे रास्ते पे आ रहे हैं, सुधार की ओर हैं, उपद्रव भी उनने छोड़ दिया है, कम कर दिया है, इसलिए घर पे भी ज़्यादा टाइम देते हैं। हम उनके लिए उपाय करेंगे, उनकी बुद्धि सदा ठीक रहेगी, आप चिंता ना करें। अभी उनका आपसे जुड़ाव जुड़ गया है, अब और जुड़ाव बना रहे, ऐसा आशीर्वाद है। ठीक है माता जी, खुश रहो। अगला नंबर, दोनों हाथ उठा के बोलो साधु जी, वहीं पंडित जी को दे देना। ए दाढ़ी वाले, ए तो दाढ़ी वालों कहां जा रहा हो? जो हाँ इन्हें कहो इधर आओ दोनों, इधर आओ दोनों, इधर आओ दोनों, कहां जा रहे हैं? हाँ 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 तुम ही इधर आओ।
आपके यहाँ से एक केला दे सब खाएंगे हम पाँच मिनट।
हाँ लो आशीर्वाद, जाओ तुम्हारा पूरा परिवार खुश रहे। अगला नंबर, हाँ ये वाली, ये ये माता जी, चश्मा वाली माता जी। भैया बोतल फेंक के मत फेंको, किसी को चोट लग जाएगी। पानी देना ही है तो वहीं जाके दो। हाँ प्यारे बेटा खुश रहो। दोनों हाथ उठा के बोलो हार हार, बोलो बागेश्वर धाम की नमन। आओ मां,
मुझे विश्वास ही नहीं था कि मुझे यहाँ बुलाए।
तुम वही थी ना दो नंबर पंडाल में कोने में खड़ी थी।
गुरु जी वीडियो बहुत देखती हूँ और राम राम का नाम है तो
ऐसा मुंह करो बालाजी की तरफ। जी
बहुत बहुत ज़्यादा ऐसी पूजा पाठ तो नहीं करती हूँ, लेकिन राम नाम लेती हूँ बस। और आप पे बहुत विश्वास है गुरु जी, बहुत बहुत विश्वास है। और इसी विश्वास आज पहली बार मिलना हुआ, पहली बार आना हुआ, पहली बार पहली बार पहली पहली बार।
पहली बार आई। हो हो हो,
बोल Bageshwar Dham Sarkar की, Bageshwar Dham Sarkar की जय, सन्यासी बाबा की जय, दादा गुरु जी की जय।
माइक ले लो, नजदीक आओ। क्या समाधान आप बालाजी से चाहते?
ये सब परिवार में सुखी रहे, खुश रहे, प्रसन्न रहे, आप सब आपस में कोई भेद ना हो। बेटा है मेरा जो विदेश जाना चाहता है, क्या वो सही है?
और गुरुजी विदेश में मेरा भाई भी रहता है, वो भी सुखी रहे, बस यही चाहती हूँ। सब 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 अपने अपने काम से उनको रहे, अच्छे रखे।
और और कुछ जानना?
और और कुछ तो सब भूल जाते।
स्वास्थ्य ठीक रहे, सभी में सामंजस्य बना रहे, आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, बच्चा विदेश जाना चाहता, सही रास्ता है, जाना चाहिए, नाम सफल होगा और जाओ, वो वहां सफल हो जाएगा, आशीर्वाद है।
Bageshwar Dham सरकार की जय। उसने जो कन्या पसंद करी है क्या उसके लिए सही है?
लबेरिया उको सिद्ध है।
ओ Bageshwar Dham Sarkar की जय। गुरुजी हम आपसे आपके हो गए, बिल्कुल बिल्कुल पूरा परिवार हम आएंगे, बिल्कुल पूरा परिवार आएंगे, पूरा परिवार आएंगे।
धाम पर आइयो, लेकिन
कोटि कोटि नमन गुरुजी।
आपकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है।
बेटी है, पति ध्यान भी रखते हैं।
बहुत अच्छे हैं, सब लोग अच्छे हैं। एक बार हम मंत्र चिकित्सा कर दे भी, बालक के लिए हमें कुछ देना है अभिमंत्रित करके, गुरुजी ने हमें आज्ञा दी, सन्यासी बाबा ने, तो जाने के पहले वो हमारे यहाँ से कवच ले जाए, बस कहना बालाजी का कवच लेने चले जाओ, हम दे देंगे आशीर्वाद।
भाई विदेश में रहता है, वो भी थोड़ा परेशान रहता है,
भाई की अर्जी तो नहीं आई हमारे पास में, फिर भी हम एक बार देख लेते हैं जरा इनके भाई के बारे में डिटेल लाना। राम राम, अच्छा वो भी विदेश में है, अभी वर्तमान में काम को लेकर परेशान है, बहुत ज्यादा लोगों ने धोखा दे दिया है, एक जगह वो फंस भी गए हैं, निजी घर में भी उपद्रव हो गया है उनका, आपस में बहुत कलेश हो गया है, घरवाली को लेकर के चिंतित हैं, स्ट्रेस भी बहुत ज्यादा बन गया है, घरवाली बहुत खतरनाक है उसकी।
तो कैसे उसे छुटकारा करे।
अब छुटकारा कैसे मिलेगा, इसके लिए तो भाई को पहले आना पड़ेगा धाम, फिर रास्ता देंगे हम।
और और वो माता पिता से भी कोई संबंध नहीं उसका।
अब वो हम निपटवा देंगे, आप हम पे छोड़ो, हमने देख लिया, सन्यासी बाबा की नजर पहुंच गई उसके ऊपर, जाओ रास्ता खुल जाए। भगवान की जय, हमारी जय नहीं, बालाजी की जय। हम तो माध्यम हैं, बता तो वो रहे, रास्ता तो वो दिखा रहे। खुश रहो। अगला गुरुजी बोलो सीताराम।